हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो आप सभी लोगों को पता है कि वेनसडे, यस वेनसडे की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन रहता है। यहाँ पे बहुत सारे सरकार के अलग-अलग बैठक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, राइट। कैबिनेट की बैठक भी देखने को यहाँ पे मिल जाती है, बहुत सारे बड़े-बड़े फैसले भी देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो इसी से रिलेटेड एक बहुत बड़ी खबर फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सबसे पहले एज यूजुअल मैं वीडियो के शुरुआत में ही बता दूँ, क्या ये न्यूज़ कन्फर्म हो चुकी है? नहीं, ये कंफर्म नहीं हो चुकी है। जैसे कि मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि यहाँ पे दो परमिशन लगते हैं, उसमें से एक परमिशन तो यहाँ पे हो चुकी है। अभी यहाँ पे परमिशन हो चुकी है जो अभी यहाँ पे आगे पास ऑन हो जाएगा। अगर यहाँ पे डबल सिग्नेचर हो जाता है, मतलब यहाँ पे जो प्रस्ताव है वो फाइनल यहाँ पे अगर उसके ऊपर अगर दस्तखत हो जाता है सरकार के ओर से, राइट, तो हम लोग कह सकते हैं कि ये हम लोग को खबर ऑफिशियली अनाउंस होते हुए देखने को मिल जाएगी। बट फिलहाल जो स्टेज वन यहाँ पे था वहाँ पे हम लोग को ये अप्रूवल मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है एंड उसके बाद अभी स्टेज टू के अप्रूवल के लिए यहाँ पे इंतजार चल रहा है। सो जो न्यूज़ हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, जैसे मैं आप बोल सकते हैं सोर्सेज रिपोर्ट के जरिए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इसका जैसे ही कंफर्मेशन आ जाएगा, बाजार में हम लोग को रिएक्शन और भी यहाँ पे डिटेल में देखने को मिल सकता है। सो जो न्यूज़ की हम लोग बात करें, चाहे वो सोर्सेज रिपोर्ट के जरिए हो, क्या वो न्यूज़ पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है? तो दोस्तों ज़रूर ये न्यूज़ है नेगेटिव। सो, यहाँ पे किससे रिलेटेड है तो सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आएगी, कौन से स्टॉक के ऊपर इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा, ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देखने को और सीखने को मिलने वाली है। सो, दोस्तों आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि gst टैक्स की अगर मैं बात करूँ, राइट, अगर टैक्स बढ़ता है तो कंपनी के लिए ख़राब बात रहती है, क्योंकि आपको पता है कि कंपनी जितना भी प्राइजेस रखती है, राइट, सब कुछ खुद का प्रॉफिट मार्जिन सब कुछ मेंटेन करके वो प्राइस को रखती है। अगर यहाँ पे टैक्स बढ़ जाता है, राइट, एंड अगर वो प्राइस नहीं बढ़ाती है, जो भी वो गुड्स एंड सर्विसेज को बेचती होगी, तो क्या हो जाएगा? यस, कंपनी के मार्जिन खराब हो जाएंगे, कंपनी को खुद को लॉस होना शुरू हो जाएगा या फिर कम प्रॉफिट मिलना शुरू हो जाएगा। सो कंपनी को क्या करना पड़ता है? यस, कंपनी को दाम बढ़ाने पड़ते हैं और, और भी चीज़ें जो बेच रहे हैं, चाहे वो गुड्स है या फिर सर्विसेज है, वो महंगी होना स्टार्ट हो जाती है। सो आज के दिन की बात करें तो दोस्तों GST, यस, यहाँ पे gst rates में बदलाव से रिलेटेड तो आप लोगों ने बहुत सारी खबरें सुनी होगी यहाँ पे, तो इसी से रिलेटेड हम लोग को दो बड़ी breaking news देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो दोस्तों gst के अलग-अलग रेट्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। उसमें से अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, एक ऐसा रेट है जो कि हम लोग कह सकते हैं 18 परसेंट का देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड उसके बाद का जो रेट हम लोग को देखने को मिल जाता है वो होता है 28 परसेंट। सो सबसे हाईएस्ट रेट कौन सा है? नो डाउट 28 परसेंट। एंड सबसे हाईएस्ट मतलब क्या रहेगा, ये ऐसे गुड्स और सर्विसेज है दोस्तों जो कि मतलब हम कह सकते हैं लग्जरी टाइप, राइट। मतलब इससे आप लोगों की कोई मतलब बोलते हैं ना ज़िंदगी की जो रफ्तार है वो कोई रुकेगी नहीं, राइट। आप इसके बिना भी ऐसे सामान जो बोलते हैं ना गुड्स एंड सर्विसेज के बिना भी आप जी सकते हो, बट अगर आप वो अफोर्ड कर रहे हो मतलब आप लोग कुछ ज़्यादा ही मतलब अमीर हो, ऐसे सरकार का मानना है। तो इसलिए वो क्या करते हैं, उस गुड्स और सर्विसेज के ऊपर क्या करते हैं, अट्ठाईस टक्के का टैक्स लगाते हैं, gst लगाते हैं, राइट। सो ऐसे कुछ एग्जांपल मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा, जैसे कि आप लोगों को पता होगा, जैसे कि लग्जरी टाइप की चीज़ें, जैसे कि अगर मैं एक दो एग्जांपल दे दूँ तो गाड़ियाँ, राइट, जो भी गाड़ी रहती है अगर आप उसका बिल देखोगे तो 28 परसेंट का टैक्स यहाँ पे लग जाता है, फोर्टीन फोर्टीन करके। देन अगर हम लोग बात करें यहाँ पे सिगारेट जैसी चीज़ें, राइट, अगर आप सिगारेट जैसी चीज़ों को अफोर्ड कर रहे हो, या फिर अगर मैं कह सकता हूँ टबैको जैसी चीज़ों की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, राइट, आपके पास बहुत पैसा है ऐसा सरकार का मानना है तो 28 परसेंट का टैक्स लगेगा आपको। पान मसाला जैसी चीज़ें जो कि सरकार चाहती है आप कंज्यूम ना करो, ज़्यादा ज़्यादा वो महंगी हो जाए, राइट, सो उसके ऊपर सबसे ज़्यादा टैक्स लगता है। कुछ बेवरेजेस की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जो हार्ड ड्रिंक्स में हम लोग को देखने को मिल जाते हैं अल्कोहल जैसी, तो उनके ऊपर हायर लेवल का gst देखने को मिल जाता है। पावर बैंक की अगर मैं बात करूँ, जो चार्जिंग करते हैं ना हम लोग, एक पावर बैंक भी आता है, येस, उसके ऊपर भी अट्ठाईस टक्के का gst लगता है। देन अगर हम लोग कुछ अगर आपके बोलते हैं ना पर्सनल फ्लाइट की अगर मैं बात करूँ, जो प्राइवेट जेट्स टाइप रहते हैं उसके ऊपर हेवी gst लग जाता है, राइट। डिश वॉशर की अगर मैं बात करूँ उसके ऊपर हेवी हेवी gst, एसी के ऊपर हेवी gst. ये मैं क्यों बता रहा हूँ आपको, ये ऑलरेडी 28 परसेंट में ही है, बट इससे हमें क्या पता चलता है कि ये ऐसी चीज़ें हैं दोस्तों जो कि लग्जरी टाइप के फीलिंग आप लोगों को दे रही है, राइट। अगर इसमें से कोई भी चीज़ अगर हम लोग हटा दे तो ऐसा तो नहीं होगा कि हम लोग ज़िंदगी जी नहीं पाएंगे करके, राइट। सो ये मैं बता क्यों रहा हूँ, इतना सब कुछ आप लोगों को इंट्रोडक्शन क्यों दे रहा हूँ कि कुछ ऐसी भी चीज़ें दोस्तों बाजार में आज भी चल रही है जो लग्जरी के ही ब्रैकेट में आती है, बट स्टिल सरकार ने उसके ऊपर अट्ठाईस परसेंट नहीं सिर्फ अठारह परसेंट या फिर उसके नीचे gst यहाँ पे एप्लीकेबल करके रखा हुआ है। सो आज के दिन की बात करें दोस्तों तो gom की बैठक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। यस, कमेटी आप बोल सकते हो या फिर gom बोल सकते हो यहाँ पे। एंड ये gom कमेटी क्या रहती है, जो मैंने आप लोगों को दो बॉक्सेस बताए थे ना, तो यहाँ पे पहले gom की बैठक हुई, वहाँ से एक अप्रूवल आ गया कि ऐसे दो चीज़ें हैं, ऐसे दो गुड्स और सर्विसेज है जो कि लग्जरी के इसमें आते हैं, बट उसके ऊपर तो सिर्फ अठारह टक्का टैक्स लग रहा था। तो अभी यहाँ पे उन्होंने परमिशन दे दी कि चलो अठारह टक्का नहीं, अभी उसके ऊपर अट्ठाईस टक्का टैक्स लगेगा, एक और दस टक्का एक्स्ट्रा ले लेंगे, राइट। एंड जैसे मैंने कहा ये तो फर्स्ट बॉक्स हो गया, अभी ये सिफारिश आगे जाएगी। सो ये gom ने सिफारिश दी है तो ये फाइनल कहाँ पे जाता है दोस्तों, तो ये फाइनल जाता है gst काउंसिल के पास। सो gst काउंसिल की बैठक में ये फाइनल डिसीजन होगा कि यहाँ पे ये जो अठारह टक्का चल रहा था वो अट्ठाईस टक्का यहाँ पे लगना चाहिए कि नहीं। सो आपको बेस तो समझ में आ गया। अभी सर आप किस चीज़ की बात कर रही हो, तो चलिए उसी के ऊपर आ जाते हैं। वो दो चीज़ें दोस्तों, ऑनलाइन गेमिंग, ऑनलाइन गेम्स तो आप लोगों ने सुना होगा, जैसे मैंने कहा कि अभी ये प्रोफेशन बनकर आगे सामने आ रहा है। एंड सबसे शॉकिंग बात, कैसीनो जैसी चीज़ें, कैसीनो तो आप लोगों को पता ही होगा, खास करके गोवा तो कैसीनो के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है, राइट। सो इन चीज़ों के ऊपर अठारह टक्का ही लगता था। अभी कैसीनो कौन सा, मतलब एक आम आदमी कैसीनो में जाएगा, ये तो रिच क्लास लोगों की बातें हैं, फिर भी इसके ऊपर अठारह टक्का लगता था। सो फाइनली gom के नज़र में ये चीज़ आ चुकी है एंड उन्होंने इन दो चीज़ को, कौन सा, ऑनलाइन गेमिंग एंड कैसीनो, तो gom की ओर से, कमेटी के ओर से ये तो ये बात सामने आ चुकी है कि उन्होंने अठारह टक्के को बोल दिया कि इन दो चीज़ों को अठारह टक्के से हटा दो और अट्ठाईस टक्के में डाल दो, राइट, जो कि कुछ हद तक सही भी हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। एटलीस्ट कैसीनो तो बिल्कुल सही है, राइट। अट्ठाईस टक्के तक का यहाँ पे gst लगेगा ही लगेगा। क्या ये फाइनल हुआ है? नहीं, जैसे मैंने कहा gst काउंसिल की बैठक में इसका फाइनल डिसीजन देखने को मिलेगा और इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं, इसके लिए सरकार हाँ भी बोल देगी। अभी कैसीनो से तो सरकार ज़रूर वसूल तो करेगी ही पैसा। सो यहाँ पे दो ऐसे स्टॉक है दोस्तों जो कि इससे रिलेटेड काम करते हैं। कैसीनो की बात करें तो मार्केट में अगर आप लोग अच्छे तरीके से घुल मिल गए हो तो आप लोगों को सिर्फ बिजनेस के ही हिसाब से नाम पता चल गया होगा कि कौन से स्टॉक के नाम सामने आने वाले। पहला है दोस्तों Delta Corp. Yes, Delta Corp की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, बहुत ही ज़्यादा, अ, लग्जरी टाइप वाला हम लोग कह सकते हैं इनका बिजनेस देखने को यहाँ पे मिल जाता है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो आप लोग कह सकते हो इन्वेस्टमेंट इतना भी कुछ खास नहीं, इसके ऊपर सरकार बहुत ही ज़बरदस्त टैक्स लगाने की कोशिश बार बार करता रहता है। एंड इसी के चलते देखिए न्यूज़ अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है, बट आपको पता है मार्केट हमेशा आगे की सोचता है। कितना साढ़े छः परसेंट हम लोग को डेल्टा कॉर्प आज गिरते हुए देखने को मिला है, राइट। सो ये भी चीज़ देखने को मिली। एंड ऑनलाइन गेमिंग की बात करें तो कौन सा stock, yes Nazara Tech. Nazara Tech ये कंपनियां खराब नहीं है, बट येस ये, ये ऐसे बिजनेस करती है जो कि माना जाएगा कि ये जो बिजनेस में जो भी लोग जा रहे हैं यहाँ पे, इनका जो गुड्स और सर्विसेज का जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो डेफिनेटली अच्छा खासा उनके जेब में पैसा है। सो डेफिनेटली सरकार यहाँ पे क्या करेगी, अभी इन चीज़ों के ऊपर अठारह टक्के नहीं बल्कि अट्ठाईस परसेंट gst चार्ज करना स्टार्ट यहाँ पे करने वाली है। ये सिफारिश जा चुकी है gom की ओर से, कहाँ तक, gst काउंसिल। अभी gst काउंसिल की नेक्स्ट बैठक रहेगी तब इन स्टॉक्स के ऊपर खास फोकस रखा जाएगा, डेल्टा कॉर्प एंड किसके ऊपर, नज़ारा टेक के ऊपर, राइट। नेक्स्ट सवाल आपका ये भी रहेगा, सर किसके ऊपर ये gst लगेगा? क्या अगर हम लोग यहाँ पे कोई फॉर एग्जांपल गेम खेलते हैं या फिर कैसीनो में जाके कोई जो चीज़ें करते हैं वो उससे रिलेटेड अगर मैं कोई एक लाख रुपया कमाता हूँ तो क्या उसके ऊपर gst लगेगा? तो नहीं दोस्तों, उसके ऊपर अगर हम लोग बात करें ऑलरेडी हम लोग को अलग-अलग विनिंग टैक्सेस देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। जो एंट्री फी रहती है उसके ऊपर यहाँ पे टैक्स लगाने की वो बात यहाँ पे करें, मतलब जो टिकट्स बेचते हैं कैसीनो की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, एंट्री पासेस की बात करें, नज़ारा टेक में अगर गेमिंग से रिलेटेड भी अगर आपको आगे बढ़ना है, जो एंट्री पास रहता है वहाँ पे अभी आप लोगों को यहाँ पे gst पहले अठारह टक्का देखने को मिलता था, वो अट्ठाईस परसेंट करने की बात यहाँ पे चल रही है। सो बहुत रिपीटेशन मैंने यहाँ पे किया है, तो आपके दिमाग में अभी ये बात पूरी तरीके से छप चुकी है, आप लोगों को अभी और कोई दूसरा वीडियो देखने की भी जरूरत नहीं है। सो ओवरऑल मैं इतना ही वीडियो को क्लोज करने से पहले कंक्लूड करना चाहूँगा कि अठारह टक्के का gst था वो अट्ठाईस परसेंट करने की बात यहाँ पे चल रही है। किस पे? ऑनलाइन गेमिंग एंड कैसीनो के ऊपर, जिसके ऊपर नज़ारा टेक एंड उसी के साथ साथ डेल्टा कॉर्प, अभी इनके ऊपर हम लोग को लटकती हुई तलवार देखने को मिल रही है। बट कुछ हद तक अगर मैं बात करूँ तो जेन्युइन भी बात है, जैसे मैंने कहा ये लग्जरी टाइप के बिजनेसेस देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। इसका अर्थ ये नहीं कि ये बिजनेस खराब है या फिर घटिया है करके, बिल्कुल भी नहीं। इन दोनों में से कौन सा अच्छा स्टॉक पर्सनली मुझे लगता है तो नज़ारा टेक थोड़ा सा मुझे यहाँ पे अच्छा लगता है। ऑनलाइन गेमिंग की बात करें, फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस है इनका, आगे भविष्य की अगर हम लोग बात करें तो आपको पता है कि यहाँ पे बाहर विदेश की अगर हम लोग बात करें तो ऑनलाइन गेमिंग को करियर परस्यू किया जाता है एंड विदेश से चीज़ें यहाँ पे भी हम लोग को धीमे धीमे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो जैसे ही हम लोग को यहाँ पे इंडिया में भी ऑनलाइन गेमिंग अच्छी तरीके से चलते हुए देखने को यहाँ पे जरूर मिलेगी, तब जाके कंपनी बहुत अच्छा खासा कमाई कर सकती है। बट रिस्की पैटर्न भी है, आप लोगों को पता है कि कंपनी कैसी है, एक स्मॉल कैप कंपनी है। सो वॉलेटिलिटी तो यहाँ पे भयंकर रहेगी, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए। हाल ही में कंपनी ने one is to one bonus से रिलेटेड रिकमेंडेशन भी यहाँ पे दिया है, देख लेते हैं आगे जाके इससे रिलेटेड क्या आउटकम निकल कर आता है। सो फिलहाल तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड बातचीत हम लोग को देखने को मिली है। तो आशा करता हूँ जितने भी पॉइंट्स थे वो यहाँ पे मैंने कवर कर लिए। वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।